अकसर लोग खाने का स्वात बढ़ाने के लिए करीपत्ता का इस्तमाल करते हैं जिसे बुंदिलखन इलाके में मीठी नीम की नाम से जाना जाता है रोजाना इसकी हरीपत्तियों का सेवन करने से सरीर में ब्लट शुगर लेवल कम होने की समस्या को उत्पन हो सकती है इतना ही नहीं इसमें सोडेम की अधिक मात्रा पाई जाती है जिस कारण बौडी में सूजन की समस्या भी उत्पन हो सकती है प्रसल मीठी नीम ब्लट शुगर लेवल को कंट्रूल करने में असरदार है इसकी अलावा डायविटीज के रोगियों को भी रोज सुबा करीपत्ता खाने की सलाय डौक्टर द्वारा दी जाती है साथ ही जो करीपत्ता है इसमें एक और प्रौपरिटी पाइजाती है सोलीम की जिनको सोलीम कभी कहन से स्वेलिंग बगरा कहीं आजाती है बौडी में स्वेलिंग हो जाती है तो इसकी स्वार्ण करने पर्टे जो बीए बहुत अच्छा उकान ही है और इसका स्वार्द रस देखा जाय तो तंत्रात्मक रस करता है तो इस हिसाभ से देखा जाए तो कई और भीमारियों में उसका फार्दा देखा गया है आधिक मात्रा में इस स्व One से बलते रहता है कभी भी किसी भी चीज़का बेस सेंबने के जिए गाए और मैंने यह रहता है कि इसको जो बैद जो अपने हैं अल्गॉत में हुए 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 इंके नगी दौबने शाट वर्या वे business brush को सिव